Hello everyone, welcome to Rangon ka Sansar. मैं डॉली अग्रवाल आज फिर हाजिर हूँ आप सभी के सामने एक नॉलेजेबल वीडियो लेकर के, जो कि है हमारे class 12 cbseboard paintingtheory subject से। गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर बिल्कुल न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चलिए तो मैं आज स्टार्ट करती हूँ एक और Painting जो कि है Indian modern, uh, modern trends in Indian arts की Painting Mother Teresa. ये बहुत ही फेमस Painting है और इसके कलाकार भी बहुत ही फेमस हैं, जिनका नाम है मकबूल फिदा हुसैन, M.F. Hussain, जिनको आप जानते हैं, एंड ये Painting उन्हीं के द्वारा बनाई गई है। तो ये जो Painting है ये बहुत ही फेमस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको इसको किस तरीके से आंसर लिखना है, अगर आपको ये किसी भी क्वेश्चन फॉर्म में अगर पूछी जाती है या इसमें से कोई शॉर्ट्स आंसर आते हैं तो वो आपको बताना है। तो the name of the Painting is Mother Teresa. Artist M.F. Hussain, medium water colour, period 1997 AD and size जो इसका है वो है 56 into 36 centimetre. Subject matter, this is one of the paintings from Mother Teresa series by the artist. ये उसकी जो सीरीज Painting होती हैं उसमें से एक Painting है आर्टिस्ट की। In his own word she was the Madonna, modern Madonna representation of Mother Mary. तो जो आर्टिस्ट कलाकार के जो शब्द हैं वो ये कहते हैं कि उनके बारे में कि जो Mother Teresa है वो की जो Painting है ये मॉडर्न मेडोना के रूप में प्रेजेंट करती है, क्योंकि जो मेडोना थी वो राफेल आर्टिस्ट थे, उनकी Painting में जो मदर मैरी को दर्शाया गया है, जो उनका मातृत्व है, उनका जो एक पवित्रता है, जो उनकी दया है जिसमें वो जीसस को गोद में लिए हुए हैं, तो वैसे ही यहाँ पर Mother Teresa को भी ऐसे ही दिखाया गया है। Who embarrassed the poor and the destitute as her own, for me she is a timeless figure, I will never get tired of painting her. तो यहाँ पर वो गरीबों के प्रति जो दया है, दुख है, उनका जो दया भाव है वो दिखाया गया है। Description with color scheme. The painting shows a faceless figure with the flowing drapes of the blue bordered white sari that was worn by Mother Teresa. तो यहाँ पर एक Painting में दिखाया गया एक शोज अ फेसलेस फिगर है जिसमें कोई चेहरा नहीं है, लेकिन एक साड़ी जो ड्रेप की हुई है नीले बॉर्डर वाली सफेद साड़ी जो म-, जिसको जो Mother Teresa की एक पहचान है, जो वो पहनी जाती थी उनके द्वारा, तो वो बिना चेहरे के है, तो लगता है उस साड़ी को देख करके कि वो Mother Teresa है। The sari is actually symbolic of the uniform of the nuns of the orphans and homes run by Mother Teresa. तो वो जो साड़ी थी वो Mother Teresa के जो एक आश्रम चलते थे, संस्थाएं चलती थी, गरीबों के लिए जो घर चलते थे, तो उसमें उनकी जो नन्स होती थी, जो सेवा करती थी, वो पहनती थी। इस Painting में, अ, आर्टिस्ट ने Mother Teresa को चर्च के, अ, आँगन में बैठे हुए दिखाया है और उसने उसको डिवाइड किया है दो येलो कलर्स की नील पीले रंग की लाइनों से कैनवास को डिवाइड किया है, इसीलिए वो थोड़ा सीरीज Painting जैसा लुक दे रही है। उनकी जो, अ, बॉडी है वो एक गरीब इन, अ, जो इंसान है वो उनकी गोदी में बैठा हुआ है। The left extend palm is somewhat similar to Abhay Mudra, और उनका जो हाथ है वो अभय मुद्रा में है, जैसे आशीर्वाद देते हुए, क्योंकि जो Motherteresa थी वो भगवान की प्रार्थना में विश्वास रखती थी। और इसका जो बैकग्राउंड है उसमें फेस जो है वो मर्ज हो गया है, उनका जो हेड है वो ढका हुआ है, और इस तरह से ये जो Painting है ये, अ, उनकी बहुत ही सुंदर Painting है। The faceless entity is, uh, to establish her universal motherhood for which caste. तो ये जो, अम, Uh, faceless entity to establish her universal motherhood for which caste, color or religion is un- uniprominent. It also indicates complete, complete rejection of ego, a quality of this extremely uh, selfless person. The spread of her sari shelters a homeless child on the right, and on the left, a naked infant often is held by her replica. The color of the infant and the sari is the left panel formed by yellow line is ochre. तो येलो लाइन एक ऑकर कलर की येलो लाइन दिखाई गई है। उनकी जो साड़ी है वो एक बच्चे को ऑफन एक, अ, मतलब, अ, बच्चे को दिखा रही है, शेडो दे, शेडो देने का काम कर रही है। लाइक दिखाया गया है कि जैसे वो एक शेल्टर्स देती थी लोगों को, आश्रय देती थी, तो वैसे दिखाया गया है। एंड वे उनकी क्वालिटी है, वो एक मतलब बहुत ही सेल्फलेस, मतलब स्वार्थ रहित ना एक इंसान थी और वो नीडेड लोगों की बहुत हेल्प करती थी। तो वो इस Painting में दिखाया गया है। There is a one more sari covered head behind, और एक उनकी रेप्लिका भी दिखाई गई है, उन्हीं के जैसी साड़ी मतलब पहने हुए है। And behind the mother head almost similar but without the blue border, लेकिन उसके बॉर्डर में ब्लू बॉर्डर नहीं है साड़ी में। It could probably be for symbolising the other nuns who also did the same kind of work for the needy, यानी कि हो सकता है कि वो उन्होंने एक दूसरी नन को दिखाया हो। The sick man is painted with Indian red colour, और जो बीमार व्यक्ति जो उनकी गोद के अन, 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 में दिखाया गया है वो इंडियन रेड कलर से पेंट किया गया है उस, अ, बीमार व्यक्ति को। तो ये जो Painting है आप देख सकते हैं। The brightness of the saintly white sari is brightening up the whole spirit of the composition. The mother rises as a guardian angel against the dark and bright light of the lives of poor and the needy. The figure of Mother Teresa acquires the position of a universal mother, with the figure of old man is helpless and lies in her lap. The sari with the blue border that cover her head and draped around her. The strong play of colors with the black has influence of a Roman stained glass and mosaic. ये जो Painting का जो लुक है ना वो कुछ रोमन स्टेन्ड ग्लास और मोजाइक आर्ट होती है उसका रिफ्लेक्शन दिखा रहा है। एंड इट्स इन्फ्लुएंस, उसका प्रभाव है in these semi art abstract work. और ये कुछ कुछ सेमी एब्स्ट्रैक्ट आर्ट है क्योंकि ये डिवाइड हो गई है ना पार्ट्स के अंदर और अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड है, बट एक ही सीन दिखा रही है, तो इसीलिए ये एक, तो इसीलिए ये एक एब्स्ट्रैक्ट आर्ट वर्क है हुसैन का, और जिसमें जो एलिमेंट्स हैं वो यूरोपियन रेनेसेंस की, अ, दिख-, अ, इस Painting एंड स्कल्पचर्स को दिखा रहे हैं, जो एक यूरोपियन स्कल्पचर है रेनेसेंस टाइम का। For instance La Pieta figure below by Michelangelo, जो कि माइकल एंजेलो ने बनाया है, जिसमें मदर मैरी एक, अ, उनकी गोद में मृत जो जीसस हैं वो हैं, तो वो दिखाए गए हैं, तो वो इसमें हैं। तो ये जो पेंट, अ, Painting है ओवरऑल ये बहुत ही सुंदर है, जिसका बैकग्राउंड बहुत डार्क है एंड उसमें फेस नहीं है फिगर Mother Teresa का, बस उनकी जो साड़ी है वो जो ब्लू बॉर्डर है वही उसको, अ, रिफ्लेक्ट कर रहा है Mother Teresa के रूप में, और Mother Teresa कैसे आशीर्वाद में और लोगों की सेवा के लिए तत्पर रहती हैं, तो ये दिखाया गया है। तो नेक्स्ट है Husain who is associated with modernism is also called the Picasso of India. तो वो जो मॉडर्निज्म के साथ जो वो पिकासो, अ, मतलब हुसैन ने वर्क किया है, तो उनको उसको पिकासो से उनकी तुलना की जाती है, उनको पिकासो ऑफ इंडिया कहा जाता है। The painting speaks volume about Husain's command over bold. पूरी Painting जो है वो बोल रही है उनकी जो वॉल्यूम है about Husain's command over bold figures, lines and forms. His lines are sharp and full of expression, mostly colours are flat, light and dark. Tones can be seen at a few places. This painting series proves the level of maturity and strength of expression with minimal forms that he acquired over the years. तो Painting अपने आप में एक ही बहुत ही ज़्यादा, अ, मतलब, अ, कैसे कहते हैं कि हम अपने भाव जो व्यक्त करती है वो ओवरऑल Painting में दिखाई दे रहा है कि कै-, Mother Teresa का जो एक कैरेक्टर है वो उसमें दिखाई दे रहा है। उनकी जो दया भाव है, उनकी जो पीड़ा है लोगों के प्रति, गरीब लोगों के प्रति, उनका जो बच्चों के प्रति जो, जो, अ, जिनका कोई नहीं है, वो जो उनका एक जुड़ाव है, एक ममता है, मातृत्व है, प्योरिटी है, वो उसमें दिखाई दे रही है। तो ये Painting अपने आप में पूर्ण रूप से बहुत ही सुंदर है। और thank you so much guys मेरी वीडियो देखने के लिए। अगर मेरी वीडियो आपके लिए मददगार है, थोड़ा भी फ़ायदा है, तो प्लीज़ मेरे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। And thank you so much. मेरे चैनल को सपोर्ट करें। Bye bye.